Hello guys, welcome back to my YouTube channel T S agri academy. दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे Bsc Ag के टॉपिक soilscience पर। तो गाइस अगर आप लोग Bsc Ag के छात्र हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना। दोस्तों हमारे इस चैनल पर हर एक topic wise related videos upload किए जाते हैं या क्लासेस कराई जाती हैं। तो गाइस अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना। दोस्तों यहाँ पर जो आज हम लोग बात करेंगे soilscience यानी Fundamental of soil science या मृदा विज्ञान के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले शुरू करते हैं हम लोग कि मृदा की उत्पत्ति से, यानी मृदा की उत्पत्ति कैसे हुई और कब हुई। तो दोस्तों मृदा की उत्पत्ति जो है, मृदा शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के सोलम शब्द से हुई, लैटिन भाषा के सोलम शब्द से हुई, जिसका अर्थ फर्श यानी जिसका अर्थ फर्श यानी फ्लोर होता है। बैकमैन और बैंडी के अनुसार मृदा वह प्राकृतिक पिंड है जो अपेक्षित अपक्षयित खनिजों और कार्बनिक पदार्थों के विगलन से निर्मित हुआ है। ठीक है, कार्बनिक पदार्थों के विगलन से निर्मित हुआ है। ठीक है, तथा जो है परिवर्तनशील मिश्रण से परिच्छेदिका प्रोफाइल के रूप में संश्लेषित होती है और पृथ्वी के एक पतले आवरण के रूप में ढके रहती है। ठीक है, जो मृदा सॉइल प्रोफाइल होती है पृथ्वी को एक पतले आवरण के रूप में ढके रहती है और जल और वायु उपयुक्त मात्रा में सम्मिश्रण से पौधे यांत्रिक अवलंब तथा आंशिक आजीविका प्रदान करती है। जल और वायु के जब आंशिक अपमिश्रण हो जाता है इन दोनों के मिश्रण से, तो पौधों को ये आजीविका प्रदान करती है। जो मिट्टी हमारी है वो पौधों को आजीविका प्रदान करती है। ठीक है, इस, इसके बाद में बात आती है कि मृदा के संबंध में दो मूल अवधारणाएं हैं। तो दोस्तों मृदा के संबंध में जो कौन-कौन सी अवधारणाएं हैं उनके बारे में भी हम लोग बात कर लें। तो दोस्तों वो दो जो दो मूल अवधारणाएं हैं वो हमारी हैं, एक पेडोलॉजी, दूसरी इडेफोलॉजी। तो दोस्तों पेडोलॉजी क्या होती है? तो वह जो हमारी पेडोलॉजी होती है इसके अनुसार मृदा पेड़ों के लिए एक प्राकृतिक आवास यानी नेचुरल हैबिटाट है। इडेफोस एक ग्रीक शब्द है, इडेफोस एक ग्रीक शब्द है जिसका अर्थ मृदा या धरातल होता है। दोस्तों इडेफोलॉजी जो है मृदा पेड़ पौधों के लिए, सॉरी गाइस हम इडेफोलॉजी पढ़ने लगे, पहले पेडोलॉजी से बात करते हैं। पेडोलॉजी है, इसके अनुसार मृदा एक प्राकृतिक पिंड है। दोस्तों पेडोलॉजी के अनुसार मृदा एक प्राकृतिक पिंड है जो प्राकृतिक एवं जैव रसायन के रूप में विघटित तथा संगठित उत्पादन है। ठीक है, पैडोन एक ग्रीक शब्द है जिसका अर्थ मृदा या पृथ्वी होता है। जो पैडोन है दोस्तों वो एक ग्रीक शब्द है जिसका अर्थ जो है मृदा या पृथ्वी होता है। मृदा की उत्पत्ति व वर्गीकरण तथा मृदा के विस्तृत विवरण के अध्ययन पेडोलॉजी में किया जाता है। दोस्तों जो मृदा की संपूर्ण जानकारी की जाती है वो पेडोलॉजी के अंतर्गत की जाती है, ठीक है। मृदा एक शीघ्र प्रायोगिक प्रयोग करना तथा इसका प्रमुख विषय नहीं हो सकता है। पेडोलॉजिस्ट मृदा के प्राकृतिक वातावरण में ही अध्ययन या जांच तथा वर्गीकृत करता है। दोस्तों पेडोजोलॉजिस्ट जो होता है वो मृदा के प्राकृतिक वातावरण में ही इसका अध्ययन, जांच और वर्गीकृत करता है, ठीक है। इस, इसलिए किसानों की अपेक्षा उच्च पथ निर्माण विषय तथा इंजीनियरों के लिए उपयोगी होता है, ठीक है। इसके बाद में बात करेंगे हम दोस्तों इडेफोलॉजी। दोस्तों इडेफोलॉजी क्या है? तो गाइस जो इडेफोलॉजी हमारा है, इडेफोलॉजी के अनुसार पेड़ पौधे के लिए प्राकृतिक पिंड है। जो मृदा हमारी है वो पेड़ पौधों के लिए एक प्राकृतिक पिंड है, प्राकृतिक पिंड या प्राकृतिक आवास है, ठीक है। जो इडेफोस एक ग्रीक शब्द है, इडेफोस जो हमारा शब्द है दोस्तों वो एक ग्रीक शब्द है जिसका अर्थ धरातल होता है, जिसका अर्थ धरातल होता है। इसमें मृदा का अध्ययन उच्च वर्गीय पौधों की दृष्टि से नहीं किया जा सकता है और पौधों के उत्पादन संबंधी मृदा गुणों के अध्ययन इडेफोलॉजी कहलाता है। दोस्तों पौधों का जो उत्पादन संबंधी अध्ययन है वो मृदा गुणों का जो अध्ययन होता है वो इडेफोलॉजी कहलाता है, ठीक है। इसका मुख्य क्षय आहार और फाइबर का उत्पादन होता है। दोस्तों इसका जो मुख्य लक्ष्य है वो आहार तथा फाइबर उत्पादन होता है इडेफोलॉजी का, ओके। इसके बाद में बात करेंगे आवास, आवरण प्रवर्ध यानी रिगोलिथ। जो दोस्तों रिगोलिथ क्या होता है? रिगोलिथ मतलब यह नीचे की स्थित शैल बेड, बेड रॉक के ऊपर ऋतुक्षरित चट्टानों से टूटा फूटा हिस्सा है। दोस्तों जो नीचे की चट्टानें हैं वो टूटा फूटा जो हिस्सा होता है उसे हम लोग बेड रॉक कहते हैं, ठीक है। शैल में स्थित जो होता है अर्थात नीचे में स्थित शैल ठोस चट्टानों के ऊपर स्पंदित या भू पदार्थ रिगोलिथ कहलाता है। दोस्तों जो ऊपर का भू पदार्थ है वो रिगोलिथ कहलाता है। बेड रॉक का ही ऋतुक्षरित पदार्थ हो सकता है। दोस्तों बेड रॉक का ही ऋतुक्षरित पदार्थ हो सकता है या वायु व जल वर्षा के द्वारा परि-, परिवहित पदार्थों को बेडरॉक पर जमा होने से बनता है। रिगोलिथ का ऊपरी मृदा होती है। दोस्तों रिगोलिथ की ऊपरी मृदा जो होती है उसे बेडरॉक कहते हैं, ओके। नेक्स्ट है भारत की मृदाओं का वर्गीकरण। दोस्तों भारत की जो मृदाओं का वर्गीकरण है यानी क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल, तो उसे किस प्रकार से किया गया है उसके बारे में हम लोग थोड़ा चर्चा करेंगे। दोस्तों जैसे कि है इसमें दिया गया है कि कुछ विद्वानों ने भारतीय मृदा को छह वर्गों में विभक्त किया गया किया है। दोस्तों जो कुछ विद्वान हैं उन्होंने भारतीय मृदा को छह वर्गों में विभक्त किया गया है किया है जैसे कि लवणीय तथा पेट व दले दलदलीय मृदाओं को समस्याग्रस्त मृदाओं में है मृदाओं में रखा गया है। दोस्तों जो लवणीय पीट या दलदली मृदाएं हैं उन्हें समस्याग्रस्त मृदाओं में रखा गया है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी icar द्वारा भारतीय मिट्टियों को आठ प्रमुख प्रकार बताए गए हैं, यथा जलोढ़, काली, लाल, लेटेराइट, मरुस्थल, पर्वतीय, पीट, दलदली और लवणीय एवं क्षारीय मृदाएं। दोस्तों यह है भारतीय जो अनुसंधान के द्वारा इसे आठ प्रकार के बताए गए हैं। इसके बाद हम लोग दोस्तों एक एक पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात आती है जलोढ़ मिट्टी, ठीक है, यानी एलुवियल सॉइल। दोस्तों एलुवियल सॉइल क्या होती है? इस मिट्टी का विस्तार लगभग पंद्रह लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र, यानी कि भारत देश का जो संपूर्ण एरिया है उसका 43.4% जो क्षेत्र है वो जलोढ़ मिट्टी यानी एलुवियल सॉइल का होता है, ठीक है। यह भारतीय मृदा में सर्वाधिक विशाल वर्ग की प्रति-, प्रतिनिधित्व करती है। सबसे ज़्यादा जो मिट्टी पाई जाती है वो दोस्तों एलुवियल सॉइल ही पाई जाती है। उत्तर भारत के मैदानी तथा दक्षिणी भारत के तटीय मैदानी में यह मिट्टी पाई जाती है। दोस्तों उत्तर भारत का जो मैदानी तथा दक्षिणी भारत के तटीय मैदानी में यह मिट्टी पाई जाती है, जो मुख्यतः नदियों द्वारा वाहित होती है, जो नदियों द्वारा बहकर लाई जाती है, वाहित होती है। बहुत बृहत मैदान में पुराने जलोढ़ को बागर कहा जाता है। दोस्तों जो नदियों द्वारा लाई गई पुरानी जलोढ़ मृदा है उसे बांगर तथा नदियों द्वारा जो नई मृदा लाई जाती है उसे खादर कहा जाता है, ठीक है, खादर कहते हैं। इन मृदाओं में पोटास व चूना की प्रचुर मात्रा मिलती है। दोस्तों ये जो मृदाएं हैं इनमें पोटास और चूना की प्रचुर मात्रा मिलती है तथा फास्फोरस, नाइट्रोजन और जीवाश्म का अभाव होता है। फास्फोरस, नाइट्रोजन तथा जीवाश्म का अभाव होता है। यह मिट्टी धान, गेहूं, गन्ना, दलहन, तिलहन आदि की खेती के लिए उपयुक्त होती है। दोस्तों ये जो मिट्टी होती है धान, गेहूं, गन्ना, तिलहन, दलहन आदि की खेती के लिए उपयुक्त होती है। ओके गाइस, इसके बाद में दोस्तों सबसे ज़्यादा अगर एरिया है किसी का तो दोस्तों वो है एलुवियल सॉइल का ही है। 43.4% एरिया जो है वो सिर्फ एलुवियल सॉइल ही पाई जाती है इंडिया के अंदर। इसके बाद में बात करेंगे ब्लैक सॉइल यानी कि काली मिट्टी के बारे में। तो दोस्तों जो काली मिट्टी होती है यह हमारी मिट्टी मुख्यतः महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु व लावा क्षेत्रों में पाई जाती है। दोस्तों ये जो मध्य का भारत है इसमें हमारी जो है ये ब्लैक सॉइल पाई जाती है, जो कि सबसे ज़्यादा उपयोगी कॉटन के लिए होती है, ठीक है। यह मिट्टी मृत्तिका में अत्यधिक लसलसी, अपरंग, सूखने पर फटने वाली अर्थात अत्यधिक फैलाव के गुणों से उपयुक्त होती है। तो गाइस ये जो मिट्टी है यह मिट्टी मृत्तिका में अत्यधिक लसलसी यानी परागम, सूखने पर फटने वाली अर्थात अत्यधिक फैलाव के गुणों से उक्त होती है। दोस्तों ये अधिक फैलाव वाली मृदा होती है। इसमें चूना, लौह, पोटेशियम, मैग्नीशियम तथा एल्यूमिनियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। दोस्तों इसमें जो है इस मृतिका में चूना, लौह, पोटेशियम, मैग्नीशियम तथा एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम जो है वो प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं।
परंतु फास्फोरस परंतु फास्फोरस, नाइट्रोजन तथा जैविक पदार्थों का अभाव होता है। इस मिट्टी में रेगुर उत्तर प्रदेश में केरल तथा कपास मृदा भी कहा जाता है। दोस्तों इस मिट्टी को जो उत्तर प्रदेश में रेगुर नाम से तथा केरल और केरल में इसे जो है कि कपास मृदा के नाम से भी जानते हैं तथा यह 5.46 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैली हुई है, जो देश में 15.2% भू क्षेत्र में प्रतिरोध रखती है। जो इसका टोटल एरिया है गाइस वो है 15.2% इसका टोटल एरिया है, ठीक है। यह भारतीय मृदाओं की तृतीय विशालतम वर्ग है। जो दोस्तों भारतीय मृदा है इसका तृतीय विशालतम वर्ग है। यह कपास, मूंगफली, चना, सोयाबीन, तिलहन, गेहूं आदि के लिए उपयुक्त होती है। दोस्तों जो सबसे ज़्यादा उपयोगी होती है तो दोस्तों ये कपास यानी कॉटन के लिए सबसे ज़्यादा उपयोगी होती है, ठीक है। जो हमारी ब्लैक सॉइल होती है ये कुछ इस तरीके की दिखती है, काली, जो कॉटन के लिए सबसे अधिक उपयोगी थी। इसके बाद में बात करेंगे दोस्तों रेड सॉइल, ठीक है। रेड सॉइल किस प्रकार की होती है? यह मिट्टी संपूर्ण तमिलनाडु, कर्नाटक, दक्षिण भारत, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के पूर्वी भाग तथा उड़ीसा, छोटे छोटा नागपुर एवं बुंदेलखंड के कुछ हिस्सों में पाई जाती है। दोस्तों ये जो मिट्टी है तमिलनाडु हुआ, कर्नाटक हुआ, महाराष्ट्र हुआ, मध्य प्रदेश हुआ, उड़ीसा हुआ, छोटा नागपुर हुआ तथा बुंदेलखंड के कुछ हिस्सों में पाई जाती है। इस मृदा का विस्तार 6.1 लाख वर्ग मील या वर्ग क्षेत्रफल में है। यह देश में 18% हिस्से में अठारह पॉइंट सिक्स परसेंट भू क्षेत्र में पाई जाती है या पाया जाता है, ठीक है। इस प्रकार यह मृदा देश की द्वितीय विशालतम वर्ग है। दोस्तों जो द्वितीय विशालतम वर्ग है वो है जो कि रेड सॉइल का, तृतीय है ब्लैक सॉइल का, और जो फर्स्ट आता है दोस्तों वो एलुवियल सॉइल का, ठीक है। एलुवियल सॉइल जो होती है वो हमारी forty, forty, four, forty three point four percent, ठीक है। इसके बाद बात करें, इसका निर्माण ग्रेनाइट, नीस, सिस्ट आदि खनिजों से हुई है। इसमें लोहे के अंश अधिक होते हैं, किंतु जीवांश, नाइट्रोजन, फास्फोरस, चूना की कमी पाई जाती है। सिंचाई के द्वारा इसमें तंबाकू, बाजरा, तीसी, गेहूं, दलहन आदि की खेती की जाती है। दोस्तों की जा सकती है, की जाती है सिंचाई के द्वारा जो है तंबाकू, गेहूं, बाजरा, तीसी और दलहन आदि की खेती की जा सकती है, ठीक है। ये कुछ बिल्कुल रेड सॉइल ही होती है। इसके बाद में बात करेंगे नेक्स्ट में। नेक्स्ट में आती है लेटेराइट मिट्टी या मरुस्थलीय मृदाएं। दोस्तों लेटेराइट मृदाएं और मरुस्थलीय मृदाएं ये भी देख लेते हैं थोड़ा। तो दोस्तों जो हमारी लेटेराइट मृदाएं होती हैं, यह स्थान वृद्ध मिट्टी जो लगभग 26 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में पाई जाती हैं, अर्थात सेवन परसेंट भू क्षेत्र में विस्तृत हैं। जो दोस्तों लेटराइट मृदाएं हैं इनका क्षेत्रफल जो है वो थ्री पॉइंट सेवन परसेंट क्षेत्र में है। आर्द्र शुष्क और मौसम के क्रमिक परिवर्तन के कारण निचालन की प्रक्रिया कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश तथा उड़ीसा, असम के पहाड़ी क्षेत्रों में क्रियाशील होती है। दोस्त, दोस्तों आर्द्र नम वायु के द्वारा ये जो है क्रिया पहाड़ी क्षेत्रों में <clears throat> ज़्यादा होती है, क्रियाशील होती है। फलत इन क्षेत्रों में लेटराइट मिट्टी का निर्माण होता है। दोस्तों जो है इन क्षेत्रों में लेटराइट मिट्टी का निर्माण होता है। इसमें नाइट्रोजन, पोटास, फास्फोरस, चूना आदि का अभाव रहता है। जो इसमें होता है नाइट्रोजन, पोटास, चूना आदि का अभाव रहता है तथा लोहा, एल्यूमिनियम अधिक पाए जाते हैं। इस मृदा में चाय, कहवा, काजू, सिनकोना आदि की बागवानी की जाती है। जो दोस्तों ये हमारी सॉइल होती है, इसमें चाय हुआ, कहवा हुआ, रबर हुआ, काजू हुआ, सिनकोना आदि की बागवानी की जाती है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग मरुस्थलीय मृदाएं यानी कि डेजर्ट सॉइल। तो दोस्तों डेजर्ट सॉइल किस प्रकार की होती हैं? ये मृदाएं शुष्क तथा अर्ध शुष्क प्रदेशों में पाई जाती हैं। दोस्तों ये जो मृदाएं हो-, होती हैं शुष्क और अर्ध शुष्क प्रदेशों में पाई जाती हैं। इन प्रकार की मृदाएं राजस्थान, हरियाणा, दक्षिण पंजाब, उत्तर प्रदेश के पश्चिमी जिलों में के कुछ भागों में पाई जाती हैं। शुष्कता भीषण ताप के कारण चट्टानों में विघटन होकर बालू के कणों में परिवर्तित हो जाती हैं। दोस्तों जो है कि ये जो है भीषण जो वायु चलती है उसके कारण जो ताप में अधिक वृद्धि होने के कारण वायु चलने से जो चट्टानें होती हैं उसे विघटित होकर बालू के कणों में परिवर्तित हो जाती हैं। इस मिट्टी में लवण, फास्फोरस अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, परंतु जीवाश्म पदार्थ अर्थात नाइट्रोजन का अभाव होता है। सिंचाई द्वारा इसमें बाजरा, मोटा अनाज, सरसों आदि की खेती की जा सकती है। ठीक है, ये सूखी मृदा होती है दोस्तों, डेजर्ट यानी कह सकते हैं एक तरीके से रेगिस्तान। ठीक है, जो हमारा राजस्थान एरियाज में ज़्यादा पाया जाता है। इसके बाद बात करेंगे हम लोग दोस्तों पर्वतीय यानी हिल सॉइल। तो दोस्तों हिल सॉइल क्या होती है? इसे वनीय मृदा भी कहा जाता है। ठीक है, इसे वनीय मृदा है भी कहा जाता है। इसका विस्तार जो है 2.85 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में है। ये नवीन अविकसित मृदा है दोस्तों। ये जो है ये नवीन अविकसित मृदा है, यानी कि नई मृदा जब बनती है तो सब उससे पहले ये एक स्टेज होता है मृदा बनने का, जिसे हिल सॉइल कहते हैं। ये धीरे धीरे पत्थर जो है टूटते रहते हैं, टूटते रहते हैं, उसके बाद में ये बालू का रूप धारण कर लेते हैं। जो कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश तक फैली हुई है। ये जो है दोस्तों ज़्यादातर हिल एरियाज में ही पाई जाती है। इसमें पोटाश चून, पोटाश, चूना व फास्फोरस का अभाव होता है, पर जीवाश्म प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। पर्वतीय पर सेब पर्वतीय पर जो है दोस्तों पर्वतीय है, यानी इस, इसमें सेब, नाशपाती, अलूचा आदि के वृक्ष लगाए जाते हैं। सामान्यतः इस प्रकार की मृदा अम्लीय स्वभाव की होती है। दोस्तों ये जो हिल सॉइल होती है अम्लीय सॉइल स्वभाव की होती है, यानी इसका जो पीएच होता है वो सेवन से कम होता है, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट पे। नेक्स्ट में दिया गया है पीट या दलदली मृदाएं। तो दोस्तों पीट या दलदली मृदाएं हमारी किस प्रकार की होती हैं? वो होती हैं जो कि जैसे यहाँ पर दिया गया है कि पीट मृदाएं नम जलवायु में बनती हैं। दोस्तों जो पीट मृदाएं होती हैं वो नम जलवायु यानी कि जो जलवायु में है अधिक नमी रहने के कारण ये मृदाएं बनती हैं। सड़ी वनस्पतियों से बनी पीट मृदाओं का निर्माण कोचीन, केरल, तमिलनाडु के आई प्रदेशों में जो है हुआ है। इन मृदाओं में जैविक पदार्थ घुलनशील नमक की मात्रा अधिक होती है। दोस्तों इनमें जो जैविक पदार्थ होता है और घुलनशील नमक की मात्रा जो होती है गाइस वो अधिक होती है, ठीक है, अधिक होती है। ये मृदाएं काली, भारी और अम्लीय होती हैं। दलदली मृदाएं तटीय उड़ीसा, सुंदरवन, उत्तरी बिहार तथा मध्यवर्ती भागों में, तटीय तमिलनाडु में पाई जाती हैं। निचले क्षेत्रों में जल क्रांति तथा जलवायु दशाओं में इन मृदाओं के निर्माण होता है। इसमें फेरस आयरन होने से प्रायः इनका रंग जो है नीला होता है। दोस्तों फेरस आयरन होने के कारण इनका रंग जो है वो नीला होता है। ये अम्लीय स्वभाव की मृदाएं होती हैं। इसमें कार्बनिक पदार्थ की मात्रा टेन टू फोर्टी परसेंट तक होती है। इसमें धान उगाया जाता है। दोस्तों इसमें जो खेती की जा सकती है तो केवल धान की खेती की जा सकती है, क्योंकि उसमें जो पानी होता है उसे ज़्यादा चाहिए होता है, ठीक है। इस प्रकार की मूठ तथा मैंग्रोव वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, विशेषकर तटीय क्षेत्रों में जो है मूस और मैंग्रोव नामक वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, ठीक है। इसके बाद में बात करेंगे लवणीय या क्षारीय मृदाओं के बारे में। दोस्तों जो सैलाइन एंड एल्कलाइन सॉइल होती है उसके बारे में देखते हैं कि ये मृदाएं विशेष रूप से पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा, महाराष्ट्र, राजस्थान के लगभग सत्रह लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में पाई जाती हैं। दोस्तों कम समथिंग सत्रह लाख वर्ग किलोमीटर में ये पाई जाती हैं, उत्तर प्रदेश, पंजाब, बिहार, हरियाणा, महाराष्ट्र तथा राजस्थान में, ठीक है। नहर सिंचाई के क्षेत्रों में भी ऐसी मृदा का निर्माण होता है। दोस्तों जहाँ पर अधिक नहर से नहर से सिंचाई की जाती है वहाँ पर भी ऐसी मृदा का निर्माण होता है। रेह, कल्लर, ऊसर आदि इनकी अन्य संज्ञाएं हैं। दोस्तों रेह, कल्लर तथा ऊसर जो है इनकी अन्य संज्ञाएं यानी अन्य इसके नाम हैं, ठीक है। ऐसी मृदाओं की ऊपरी सतह सफ़ेद रंग की, रेह रंग का रेह लवणीय पदार्थ सोडियम, कैल्शियम तथा मैग्नीशियम आदि के कार्बोनेट तथा सल्फेट का जमाव हो जाता है। क्षारीय मृदाओं में कैल्शियम तथा नाइट्रोजन का अभाव रहता है। इस प्रकार की मृदाओं में बरसीम, धान, गन्ना, अमरूद, आंवला, फालसा, जामुन आदि की खेती की जा सकती है, ठीक है। जो लवण अवरोधी फसलें हैं उनकी खेती की जा सकती है। तो भाई आज का जो ये सेशन है हमारा यहीं तक था।
अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना। दोस्तों आप लोग इस चैनल को अपने हर एक फ्रेंड्स के पास शेयर करना, खासकर जो Bsc Ag की तैयारी कर रहा हो, जो Bsc Ag में हो, जिससे कि उसे अपने एग्जाम्स में कोई ज़्यादा दिक्कत ना हो। ओके गाइस, तो फिर हम लोग मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पर। Thanks for watching, take care.